हाय फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Technical arun में। दोस्तों, आज की वीडियो हमारी LG LED TV पे होने वाली है, जो कि 32 इंच की एलईडी टीवी है, LG कंपनी की है। और इसको ऑन करते ही यहाँ पे आपको फॉल्ट दिख जाती है, वाइट डिस्प्ले की, वाइट स्क्रीन की फॉल्ट। अगर इस तरीके की फॉल्ट आती है आपके सामने या इस तरीके की प्रॉब्लम आती है तो इसको कैसे ठीक किया जाता है, इसकी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। दोस्तों, पूरी वीडियो देखिएगा, ज़रा भी स्किप मत करिएगा, क्योंकि ये आपके बहुत काम की वीडियो है। और ऐसी फॉल्ट होने पर हम अक्सर डर जाते हैं कि हमारी डिस्प्ले ख़राब हो गई। तो डिस्प्ले ख़राब होना एक एलईडी टीवी के लिए बहुत बड़ी बात हो जाती है। दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, जिससे हमारी द्वारा बनाई जाने वाली हर आपको इम्पोर्टेंट वीडियो समय पर मिलती रहे। तो दोस्तों, जैसा कि यहाँ पे मैं आपको इसका मॉडल नंबर दिखा दे रहा हूँ, LG कंपनी की 32 इंच की एलईडी टीवी है और इसमें वाइट डिस्प्ले की प्रॉब्लम है। इसको हम ठीक करेंगे, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया। तो दोस्तों, ये प्रॉब्लम LG कंपनी में नहीं, और भी अदर जो हमारी एलईडी टीवी जितनी भी होती हैं, किसी में आ, किसी में भी आ सकती है, ऐसी बात नहीं है। तो ये दोस्तों, मैं टीवी को मैंने ओपन कर लिया है, क्योंकि जैसा कि आप जान ही रहे हैं, वीडियो हम खुद ही शूट करते हैं, खुद ही रिपेयर भी करते हैं, सारी चीज़ें खुद मैं ही अकेला ही करता हूँ। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे मैंने एलईडी टीवी को ओपन कर लिया है और यहाँ पे आपको मदरबोर्ड दिखाई दे रही है। एलईडी टीवी को टेस्ट कैसे करेंगे, आइए हम सबसे पहले इसकी टेस्टिंग के बारे में जान लेते हैं। मल्टीमीटर को हम अपने डीसी रेंज 200 वोल्ट पे लगा लिया है और उसके बाद हमें क्या करना है आगे हम आपको बता देते हैं। दोस्तों, सबसे पहले नेगेटिव वाला जो हमारा ब्रॉब है मल्टीमीटर का, उसको हम एलईडी टीवी से ही डायरेक्टली अर्थ कर दिया है और हम इसको अब देते हैं 19 वोल्ट की पावर सप्लाई, जो इसका एडाप्टर होता है उससे हम 19 वोल्ट की सप्लाई इसमें देते हैं। सप्लाई देने के बाद दोस्तों, LG LED TV खुद ब खुद ऑन होती है कुछ सेकंडों में। तो जैसा कि यहाँ पे बैकलाइट जल गई है, एलईडी टीवी ऑन हो गई है। अब फॉल्ट पैनल की तरफ है, सीधा है क्योंकि बाहर से ही दिख जाता है, तो हम इसके स्पीकर को हटा लेते हैं। और स्पीकर को हटाने के बाद हम आपको वोल्टेज कैसे टेस्ट करने हैं उसके बारे में आपको बता देते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम एलवीडीएस पे जो सप्लाई आती है 12 वोल्ट की मेन मदरबोर्ड से सप्लाई आती है, 32 इंच में लगभग 12 वोल्ट ही आती है। पैनल वोल्टेज के बारे में हम किसी और वीडियो में फिर बात कर लेंगे। तो दोस्तों, यहाँ पे एक फ्यूज लगा होता है और फ्यूज पे हम सबसे पहले टेस्ट करते हैं कि हमारी सप्लाई पैनल को मिल रही है कि नहीं मिल रही है। जैसा कि फॉल्ट में क्लियर है कि पैनल को सप्लाई मिल रही है, तभी स्क्रीन इसकी वाइट है। फिर भी हम एक बार वोल्टेज को मेजर कर लेते हैं, कम ज़्यादा या अधिक ऐसा तो कुछ रोल यहाँ पे नहीं है। तो यहाँ पे 11 वोल्ट के आसपास सप्लाई दिखाई दे रही है, 11.7 यानी कि 12 वोल्ट इसको मानकर चलते हैं। और यहाँ पे कॉइल्स पे हम सप्लाई चेक कर रहे हैं, 9 वोल्ट के आसपास की सप्लाई है। तो ये हमारी यहाँ पे डीसी टू डीसी आईसी को सप्लाई 12 वोल्ट इन होती है।
तो ये वोल्टेज हमें यहाँ पे अच्छी तरीके से प्राप्त हो रही है। तो ये सप्लाई हमें मिल रही है DC to D C I C को मिल रही है। DC to D I D C I C जो होती है हमारी हंड्रेड परसेंट वर्किंग कंडीशन में है। कॉइल्स पे भी वोल्टेज को हमने टेस्ट कर लिया। अब दोस्तों हम आपको आगे बताते हैं प्रॉब्लम कहाँ पे हो सकती है। दोस्तों इस तरीके की प्रॉब्लम जब एलईडी टीवी तब आती है जब इसको गामा वोल्टेज नहीं मिलते हैं तो पिक्चर ग्राफिक्स नहीं बनती है, डिस्प्ले वाइट हो जाती है। तो इस तरीके की फॉल्ट को टेस्ट करने के लिए हमें पैनल की दूसरी साइड पे आना पड़ेगा, जो स्केलर लगा हुआ है स्केलर की दूसरी साइड पे आना पड़ेगा। यहाँ पे मैं आपको दिखा दे रहा हूँ दोस्तों, कुछ रेजिस्टेंस लगी है, वहाँ पे टेस्ट पॉइंट भी बने हुई हैं। थोड़ा जूम आउट करके दिखाता हूँ आपको। तो जूम इन करके दोस्तों यहाँ पे देखिए 16 वोल्ट के आसपास सप्लाई है। ये जितने भी टेस्ट पॉइंट यहाँ पे लाइन से बने हुए हैं सभी टेस्ट पॉइंटों पे हमें वोल्टेज प्राप्त होनी चाहिए। क्यों प्राप्त होने चाहिए मैं आपको आगे बताता हूँ। तो सबसे पहले मैं टेस्ट करके दिखाता हूँ। फर्स्ट टेस्ट, सेकंड, थर्ड सब पे चेक करते जा रहे हैं। सब पे हमें लगभग 16 वोल्ट के आसपास की सप्लाई मिल रही है। तो दोस्तों ये 16 वोल्ट के आसपास सभी टेस्ट पॉइंट पे सप्लाई मिल रही है, इसका मतलब यहाँ पे प्रॉब्लम्स है, क्योंकि ये जो लाइन से रेजिस्टेंस ऊपर की साइड में दिखाई दे रही है, ये सारी रेजिस्टेंस दोस्तों यहाँ पे सीरीज में लगी हुई होती हैं। यहाँ पे लास्ट रेजिस्टेंस पे आ रहे हैं, यहाँ पे भी दोस्तों 16 वोल्ट की सप्लाई हमें मिल रही है। तो ये 16 वोल्ट की सप्लाई मिलने का मेन मतलब आ, मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आप रेजिस्टेंस यहाँ पे देख रहे हैं, जितनी भी रेजिस्टेंस लगी हुई हैं ये सारी सीरीज में लगी हुई हैं और ये लास्ट की रेजिस्टेंस भी इन्हीं सीरीज रेजिस्टेंस में आ, जुड़ी हुई है। जैसा कि सीरीज रेजिस्टेंस और पैरेलल रेजिस्टेंस के बारे में हमने कभी डिस्कस किया है पुरानी वीडियो में, तो मैं आपको यहाँ पे जूम करके दिखाता हूँ। आर दो सौ अट्ठारह ये रेजिस्टेंस है, क्योंकि सारी वोल्टेज हम उधर से चेक करते आ रहे हैं, लास्ट तक की सारी वोल्टेज मिल रही है। लास्ट में ये जो रेजिस्टेंस लगी है ग्राउंड से कनेक्टेड है, और दोस्तों ग्राउंड से कनेक्टेड है तो इसका मतलब है कि जब ये ग्राउंड से कनेक्टेड है तो लोड पड़ना चाहिए और इस रेजिस्टेंस की वोल्टेज ड्रॉप होनी चाहिए। तो यहाँ पे वोल्टेज ड्रॉप नहीं हो रही है, तो इसका मतलब है ये रेजिस्टेंस हमारी ओपन है। इसको रेजिस्टेंस को हम ओपन करके टेस्ट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो पास करके हमने यहाँ पे रेजिस्टेंस ओपन कर दिया है। ये आपका टेस्टिंग का मेन जो मैंने आपको बताया मेन एम था कि किस तरीके से टेस्ट करेंगे। जैसे जैसे हम ग्राउंड की तरफ जाएंगे, जैसा कि एक मान लीजिए एक हमारे पास वॉल्यूम नॉब होता है, टोन होता है टेन के का मान लीजिए, तो जब ग्राउंड की तरफ आता है तो वोल्टेज उधर ज़ीरो होते हैं और जब मेन की तरफ जाता है तो वहाँ पूरे वोल्टेज होते हैं। तो उसी कंडीशन में यहाँ पे ये रेजिस्टेंस लगी हुई है, सारी रेजिस्टेंस।
धीरे धीरे जितनी कदम हम आगे बढ़ेंगे उतनी ग्राउंड की तरफ उधर वोल्टेज कम होनी चाहिए। तो वोल्टेज कम नहीं हो रही थी दोस्तों, इसका मतलब ये रजिस्टर ख़राब थी। यहाँ पे हम लगाने वाले हैं अब नॉर्मल रजिस्टर, क्योंकि वहाँ पे एसएमडी रजिस्टर लगी है। एसएमडी रजिस्टर हम या तो किसी पीसीबी से निकाल के लगा सकते हैं। तो हम यहाँ पे एक नॉर्मल रजिस्टर लगा देते हैं क्योंकि उसमें हमारा टाइम बहुत जाएगा, बहुत बारीकी से लगानी पड़ेगी। तो हम यहाँ पे एक नॉर्मल रजिस्टर क्वार्टर में लगा रहे हैं और ये बाईस ओम की रजिस्टेंस है। तो दोस्तों रजिस्टर लगाने से पहले आपको बता दूं, मेरा एक और चैनल है एग्रोटेक टी ए शॉप या टी ए केयर, तीनों नामों से सर्च करेंगे तो आएगा। एग्रोटेक के नाम से चैनल है जिस पे आपको solar jhatka machine की जानकारी मिलती है और भी इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट आपको हमसे ख़रीदने हैं तो वहाँ पे आप जाके वीडियो देख के ख़रीद सकते हैं। अब दोस्तों रजिस्टर लगाने के बाद मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ वोल्टेज टेस्ट करके। जैसा कि देखिए हम जैसे जैसे एक एक स्टेप आगे बढ़ रहे हैं वोल्टेज कम हो रही है। सोलह से पंद्रह वोल्टेज, बारह वोल्ट, दस वोल्ट, दस वोल्ट के आसपास यहाँ वोल्टेज है। और आगे बढ़ते हैं आठ वोल्ट के आसपास, और आगे बढ़ रहे हैं दोस्तों, धीरे धीरे वोल्टेज घटती जा रही है। तो इस वोल्टेज घटने का मतलब है कि हमारी जो सारी रेजिस्टेंस है अब ओके हैं। जो लास्ट में रेजिस्टेंस थी हमारी ग्राउंड से कनेक्टेड थी वही रेजिस्टेंस ख़राब थी। बीच में अगर कोई रेजिस्टेंस ख़राब होती दोस्तों तो बीच में ही हमें सप्लाई मिलना बंद हो जाती। तो अब यहाँ पे ये हमारी वोल्टेज सही मिल रही है, घटते क्रम में हमें वोल्टेज मिलने चाहिए। अब हम दोस्तों डिस्प्ले को उठा के एक बार चेक कर लेते हैं क्योंकि वोल्टेज प्रॉपरली हमें मिलने लगी है। तो पिक्चर आई है कि नहीं आई है सबसे पहले हम इसको देख लेते हैं, फिर आगे पे बात करते हैं। तो यहाँ पे जैसा कि देख पा रहे हैं नो सिग्नल लिख के आ रहा है। एलईडी टीवी हमारी हंड्रेड परसेंट ओके हो चुकी है। और यहाँ पे देखिए लोगो एलजी का भी लिखा लगा हुआ है, बटन प्रेस करने पे भी अच्छी तरीके से काम कर रहा है। तो कुछ इस तरीके की अगर फॉल्ट आती है तो दोस्तों पैनल में कोई ना कोई रजिस्टर मिसिंग होती है जो कि गामा वोल्टेज को नहीं जाने देती है और हमारी स्क्रीन पे पिक्चर नहीं बनती है। तो इस तरीके की फॉल्ट अगर आपके सामने आती है तो आप भी इसे आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। बस थोड़ा सा आपको ध्यान से एक एक टेस्टिंग चेक करनी पड़ेगी। इसमें दोस्तों टेस्टिंग का फार्मूला जो मैंने बताया आपको, वोल्टेज चेक करते हुए घटते क्रम में आनी चाहिए, मेन रोल ही है, क्योंकि हमारी रजिस्टर का जो सीरीज लगा हुआ है एक साइड वो सीधे डायरेक्ट ग्राउंड से जुड़ा हुआ है और दूसरी साइड सीधे वोल्टेज से जुड़ा हुआ है, जो कि सोलह वोल्ट जहाँ पे हमें सप्लाई आ रही है। दोस्तों कुछ इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पे बराबर बने रहें। हमारे चैनल को दोस्तों लाइक और शेयर ज़रूर करें अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अगर आपको कोई समस्या कोई प्रॉब्लम हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, हो सके हम आपको संभवतः रिप्लाई ज़रूर।